नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर जिसका नाम है Knowledge In Hindi. और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे, अगर आप भी अपने लैपटॉप से कोई भी एप्लीकेशन या कोई भी गेम, कोई भी सॉफ्टवेयर अनइंस्टॉल करना चाहते हो, डिलीट करना चाहते हो, तो मैं आपको बताऊंगा कि लैपटॉप से कोई भी एप्लीकेशन, गेम या सॉफ्टवेयर डिलीट कैसे करी जाती है, अनइंस्टॉल कैसे करी जाती है। यहाँ पे फ़र्क नहीं पड़ता है आपके पास कोई सी भी विंडो है, सब विंडो में ये तरीका काम करेगा जो मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आप अपने कीबोर्ड से विंडो बटन प्रेस करें, ये वाला बटन। फिर आप यहाँ पे सर्च करें यानी लिखें कंट्रोल पैनल। आपके पास कोई सी भी विंडो हो, कोई सा भी लैपटॉप हो, ये ऑप्शन आपको ज़रूर मिलेगा। इसे ओपन करें। इस पेज को फुल स्क्रीन यानी कि पूरे स्क्रीन पे कर लीजिए। यहाँ पर आपको मिलेगा एक ऑप्शन प्रोग्राम, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन जिसका नाम होगा अनइंस्टॉल अ प्रोग्राम, इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपके लैपटॉप में जो भी सॉफ्टवेयर, जो भी गेम वगैरह होंगी वो सारी की सारी आ जाएगी। तो जिसको डिलीट करना चाहते हैं आप वो ढूंढिए। एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पे ये वाली गेम डिलीट करेंगे यानी अनइंस्टॉल करेंगे। तो आपको उस एप्लीकेशन पे करना है राइट क्लिक, माउस से राइट क्लिक करें, वरना अगर आप टच पैड इस्तेमाल कर रहे हैं, माउस पैड, तो उससे राइट क्लिक करके अनइंस्टॉल पे क्लिक करें। थोड़ा सा वेट करें, यस करने को कहेगा यहाँ पे, तो यस पे क्लिक करें। यस पे क्लिक करने के बाद आपके पास ऐसा पेज आएगा, यस या नो करने को कहेगा तो यस करना पड़ेगा आपको। थोड़ा सा वेट करना है, आपका जो भी सॉफ्टवेयर होगा, जो भी एप्लीकेशन होगा, वो थोड़ी बहुत Your Queries कर सकता है कि आप इसे क्यों डिलीट कर रहे हैं, क्या वजह है, तो आप थोड़ा बहुत भर दीजिए उसको अगर चाहें तो, और ओके पे क्लिक कर दीजिए और आपका एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर जो आप डिलीट कर रहे हैं वो हो जाएगा। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें और वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।